गैस वेलकम डियो ओन चैनल सिविल इंजिनिंग अड़ा गैस आज एक विजिनस आइडिया लेकर आया हूँ काफी अच्छा आइडिया है और इसका इतना ज़्यादा फ्यूचर है आप सोच नहीं सकते आज इस वीडियो में बात करूँगा कि कितना खर्चा आएगा उस बिजिनस को स्टार्ट करने में क्या-क्या मिटीरियल चाहिए क्या-क्या बेसिक चीज़ें सब इस वीडियो में आज मैं कम्प्लीट आपको बताऊँगा देखो जौब मिलना बहुत टॉफ है और एक ए बिजिनस है जो ये कभी आपका पैसा डुबाएगा नी इसमें थोड़ी इन्वेस्टमेंट है मैं सब बताता हूँ कितनी इन्वेस्टमेंट लगेगी कहां से मशीन मिलेगी कहां से मैटीरियल मिलेगा क्या क्या चीजीं आपको चाहिए सब इस वीडियो में क्लेर करूँगा और मैं बताऊँगा कि इसमें गोवर्मेंट आपको क्या देगी मतलब इसमें स्कीम है जो गोवर्मेंट आपको प्रवाइड करती है पहले सबसे पहले देखो आपको किस चीज पर विश्वास है अभी जो हमारी government है BJP पर सबको विश्वास है तो Modi जी ने इसको तक मतलब बढ़ाने का आपको कहा है कि आप इसको बढ़ाओ Even government इसमें 30% subsidy दिती है अगर आप loan लोगे तो 30% आपको subsidy मिलेगी तो पहले आप सब पहले एक वीडियो देखो जो Modi जी का है उसके बाद मैं इसका सब बताता हूँ आपको कि कैसे आपको business start करने है कहां से material आएगा machine कितनी खर्चा होगा क्या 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 चीजे सब उसमें आज में आपको बताने वाला हूँ energy saving, environment friendly वे आर्थिक रूप से कम दाम में तयार होते हैं इटो का उपयोग हुआ है, ब्रिक्स का उपयोग हुआ है उस कॉयले की S से बनी हुई इटो का उपयोग हुआ है उससे strength भी मिलती है और जो best जिसको हटाने का खर्चा करना पड़ता था वही हाँ काम में लाया गया है environment की रक्षा की गई है देखो वीडियो देख लिया, इविन मोदी जी कहते हैं कि ये इस काम आपको start करना चाहिए अभी बात करें कि इसका हमारा area कितना चाहिए area देखो एक वीगा हो गया है, एक से डेड़ वीगा है, उतना होगा चलेगा, कोई दिकत नहीं है starting में अगर क्यूं देखो इसके लिए area इसलिए चाहिए जब इंड बनेगे, machine के लिए इतना area चाहिए, machine थोड़ी जगा में हो जाएगी, 3-4 मरले में machine आ जाएगी लेकिन जो इंड बनेगी जब, उसको सुखाने के लिए वो area चाहिए, क्योंकि 15 दिन तो उसको minimum आपको सुखाना पड़ेगा, उसके बाद आपकी विकरी स्टार्ट होगी तो area हो गया हमारा, कितना एक से दो बिगा, और जो machine है, मतलब total project cost आपको बताऊँ में, तो ये आपको 30-40 लाग रुगया इसको चाहिए इवन मैं खुद अभी ये ही काम कर रहा हूँ, हमारी fly ash की industries है, खुद काम हम ये ही सब कर रहे हैं तो इसमें आप as a partner शुरू कर सकते हो, क्योंकि मेरे को पता है, financially civil engineer अगर आपने अभी degree की, तो उसके बाद financially strong or not tough है तो आप 3 या 4 partner होके ये start कर सकते हो, और government आपको इसमें loan देगी, आपकी degree पर भी loan मिल जाएगा, जो आपकी b.tech की degree उसमें loan मिल जाएगा और उसमें भी 30% subsidy आपको मिलेगी, मतलब 70% आपको government को देना है, 30% government अपने से दे रही है, आपको काम start करने के लिए और इसमें कोई नहीं है, क्योंकि इसका काफी जादा future है, flyash brick इतनी जादा strength है उसकी, कि वो लाल brick और WAC block को भी पीछे छोड़ देती है मतलब उसकी काफी जादा strength है, 100-120 kg per centimeter scale उसकी strength है, जो technical percent उनको समझ आ रहा होगा बाकि जो इसमें technical नहीं है, वो भी ये काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और अगर अब हमें material की बात करता हूँ इसको material इसमें क्या चाहिए, आपको fly ash चाहिए, 60% मतलब 60% इसमें जो brick बनेगी आपकी उसमें आपकी fly ash होगी, बाकि उसमें sand होगी 20%, फिर उसमें हमारा gypsum आता है, lime आता है, बाकि basic material आपको मिल जाएगा ये सब detail आप जहां से भी industry setup लोगे, मतलब machine लोगे दो company आपको सामने दिख रही है, उदर से भी कर सकते हो, बाकि आपको, अगर आपको किसी को जानना है कि कहां से ये machine मिल लगी क्या है, मैं description में link दे दूँगा, वहाँ आप कर सकते हो, बाकि बार साहिम नबर आपको show हो रहा है, आप देख सकते हो, वो material आपको सब मिलेगा और आपको बताएंगे कि आपको machine कैसे चलानी है, material के बारे में, सब आपको बताया जाएगा उसमें जब आप machine लोगे, अभी मैं अपने experience से आपको बताऊँ कि कैसे business start करना चाहिए, देखो सबसे पहले क्या करना, area वहाँ लेना, जहाँ पानी आपको easily available हो, एक चीज, दस से बीस किलो मेटर से जादा मतलब दूर मत बनाना setup, दस से बीस किलो मेटर भी होगा ठीक है, उससे जादा अगर आप करोगे तो transportation का बहुत जादा खर्चा पड़ जाता है, तो ये चीज भी आपको ध्यान देनी है कि आपका कुछ पास में ही area हो, जिसे आपका खर्चा किया है, किन लोगों ने start किया है और मुनाफ़ा किया है, सब इसनोंने बताया है, उसके बाद मैं बताता हूँ आपको कितने रुपे की इंट पड़ेगी, इवन आपको इस वीडियो में पदच लज़ जाएगा कि कितने की इंट पड़ेगी, कितना उसमें मुनाफ़ा तो फिक्र किस बात की, ऐस ऐस मशीन लाए हैं आपके लिए Fly Ash Bricks Plant का बिजनस, जो की आपके और आपके परिवार के लिए एक अच्छा बिजनस आप्शन हो सकता है. इस बिजनस से नसर्फ आपको शुरुवात में अच्छी इनकम होगी, बलकि आप इस बिजनस से जुड़े लोगों में शुमार हो सकते हैं. इसका मुख्य कारण ये है कि मौझूदा समय में Fly Ash Bricks का चलन बढ़ता जा रहा है. इस बिजनस के शुरुवात आठ लाख रुपे से 21 लाख रुपे हो सकती है. जहां तक इनकम की बात है, तो इस बिजनस से शुरुवात में एक लाख रुपे महिना से लेकर करोडो रुपे प्रतिवर्श हो सकती है. Fly Ash Bricks बनाने वाली मशीन से आप अपने भविश्य को एक नई दिशा दे सकते हैं. आईए, हम आपको मिलवाते हैं SS मशीन के कुछ खास लोगों से, जो आपको बताएंगे कि Fly Ash Bricks मशीन से आप अपने भविश्य के लक्ष को किस तरह प्राप्त कर सकते हैं. आसिव गौरी जी बताते हैं कि ये सभी मशीने एट बनाने की शमता के अनुसार है. आठ लाख रुपए कीमत वाली मशीन की शमता पार सो से एक हजार एट प्रती घंटा तयार कर सकती है. जबकि 21 लाख रुपए वाली मशीन की शमता दो हजार से पचीस सो प्रती घंटा इस बिजनिस को शुरू करने के लिए आप के पास जमीन का होना बहुत आवशेक होता है ताकि मशीन को लगाने के बाद इट का भंडारन भी कर सकें दरसल मिट्टी से बनाने वाली इट से फ्लाय एश ब्रिक्स काफिक की फायती मानी जाती है इंदोर के बिल्डर मोहन यादव ने बताया कि फ्लाय एश ब्रिक्स से मकान बनाने में सिमेंट का खर्च 20 से 30 फीसदी तक कम हो जाता है इसके अलावा फिनिशिंग दिवार के दोनों तरफ आती है इससे प्लास्टर में भी सिमेंट की बचत होती है वहीं सुखी राख होने के कारण मकान में नमी नहीं आती है ये इसकी मुख्य विशिष्टा है फ्लाय एश ब्रिक्स बनाने में सबसे ज्यादा जरुवत एश यानी की राख की होती है ये राख कोईले से बिजली पैदा करने वाले प्लांट से मिलती है ललितपुर यूपी के फ्लाय एश ब्रिक्स कारोबारी निलू तिवारी ने बताया कि पावर प्लांट पर ये राख प्रदूशन को देखते हुए कम से कम दाम पर कारोबारियों को दिया जाता है केवल इस राख को अपने प्लांट तक लाने के लिए जो खर्च होता है बस यही इसकी कीमत होती है फ्लाय एश ब्रिक्स को बनाने के लिए 55 फीसदी फ्लाय एश, 35 फीसदी रेत और 10 फीसदी सिमेंट की जरुवत होती है इसके अलावा 65 फीसदी फ्लाइश, 20 फीसदी रेत, 10 फीसदी चूना और 5 फीसदी जिपसन के मिक्स्चर से भी ब्रिक्स बनाई जाती है फ्लाइश ब्रिक्स कारोबारी गोविंद अगरवाल ने बताया कि फ्लाइश की इड बनाने में 2 से 2 रुपए 25 पैसे खर्च आता है ये खर्च अलग-अलग जगहों के हिसाब से अलग-अलग हो जाता है गोविंद अगरवाल के यहां राख नागदा भूपाल से आती है वही पर डीलर्स हैं जो इस एश यानि राख को पहुँचाते हैं गोविंद जी ये भी बताते हैं कि वे अपनी मशीन से सिमेंट ब्लॉक इंटर लॉकिंग टाइल्स आदी भी बनाते हैं अथवा जरूरत अनुसार माल तयार कर लिया जाता है और आज गोविंद अगरवाल जी काफे खुश हैं अपने इस बिजनस से हम आपको बताना चाहते हैं कि फ्लाइ एश इट की कीमत बाजार में उपलब्द सामान्य इट के बराबर है लगभग 4 रुपे से 5 रुपे प्रती इट तक बिखती है यदि प्लांट दूर हो तो कीमत बढ़ जाती है कारोबारी कमल उपाद्याई गौलियर वाले बताते हैं कि जब इट को पूरी तरह से सुखा कर तयार होने में 15 दिन का समय लगता है इसके बाद इसकी बिकरी शुरू होती है एक महिने में अगर आप 50,000 इट भी बेचते हैं तो आसानी से 1 लाख रुपे की इंकम कर सकते हैं जबकि 50,000 बिक्स आप केवल 5-6 दिनों में तयार कर सकते हैं कमल उपाद्याय के अनुसार इस समय मांकिट में इन इट की मांग बहुत है वे ये भी बताते हैं कि उनके यहां से एक महिने में डेड़ से ड़ाई लाख इट बिक जाती है जो की एक बहुत अच्छा बिजनस साबित हो रहा है अब हम आपको हमारे एक और व्यापारी चोहान जी जो की भोपाल से है इनका कहना है कि फ्लाई एश ब्रिक्स मशीन से आज के इस दौर में भी वे हसी खुशी आसाली से एक से दो लाख रुपए कमाते हैं और अपनी हर जरूरत को पूरा करते हैं तो देर किस बात की आप आज ही अपनी मशीन को बुक करें और कमाई ये लाखो में दोस्तों आप इसको एक अच्छा बिजनस बोल सकते हो अगर आप सिविल इंजिनियर हो जहां आप लोकल परसंड भी हो तीस से चालीस लाकर पे लिए इसका इन्वेस्ट करना पड़ेगा और चार से पांच इसमें लेवर चाहिए बाकी आपने वीडियो में देखी लिया कि क्या क्या बेसिक डिटेल है बाकी अगर इस मिशीन के बारे में जानना है आप डिस्क्रिक्शन में लिंक दे दूँगा आप देखो जाके इसकी कुछ भी आपको केरी रहती है आप पूछो जाके उनको और मेरे परसनल अगर तज्यूर्बे से मैं कहूं आप सबको जिनको अभी बिजनस स्टार्ड करना है एक बेस्ट बिजनस इसको बोल सकते हो आप क्योंकि इसमें काफी मुनाफ़ावी है और हर जगा अभी मतलब ये फ्लाइ एश ब्रिक यूज की जा रही है और अभी फ्यूचर में रेड ब्रिक थोड़े टाइम बात बंद भी होने वाली है क्योंकि काफी नुकसान हो रहा है इंबॉर्णमेंट को तो इसका फ्यूचर काफी जाद है तो आप इसके लिए सोचिए इसके बारे में पढ़िए और इसमें जो भी हल्प आप चाहिए डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा आप जाके इनकी वेबसाइट पर जाके देख सकते हो क्या क्या है क्या नहीं और गाइस अगर वीडियो पसंद आई होगी और आपको ऐसी वीडियो सो चाहिए तो कोई जरूर लाइक करना वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करो जो भी आपको पूछने है थैंक्यू गाइस